हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The Perfect Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। लगातार आपके व्हाट्सएप पे मैसेज भी आ रहे थे, आपके डाउट भी बने हुए हैं कि सर एक बार स्कॉलरशिप को लेके अपडेट दे दीजिए कि जिन स्टूडेंटों की 2024 में स्कॉलरशिप नहीं आई है, चाहे वो फ्रेश कैंडिडेट है या फिर वो रिन्यूअल किए हैं, तो सर क्या हम लोग करें कि स्कॉलरशिप आ जाए और किन स्टूडेंटों की स्कॉलरशिप आने की चांस जीरो है। पूरी बात को बाबू हम बता देंगे, अच्छे से एक एक पॉइंट को समझ लीजिएगा और कुछ चीजें बताएंगे उन्हें भी आपको करना है तो आपकी रुकी हुई स्कॉलरशिप भी आने की उम्मीद बढ़ जाती है। ठीक है, सबसे पहले यदि हम लोग अब की बार बात करें कितने स्टूडेंटों की स्कॉलरशिप आई है, तो लगभग बाबू 60% स्टूडेंटों की, चाहे आप डीएलएड कर रहे हैं, चाहे आप बीएड कर रहे हैं, BTC कर रहे हैं, लगभग 60% स्टूडेंटों की स्कॉलरशिप आ गई है। और 30% स्टूडेंट वो है बाबू जिनका भैया एक तरीके से करंट स्टेटस में वेरीफाई तो हो गया है लेकिन अभी तक स्कॉलरशिप नहीं आई है। और 10% स्टूडेंट वो हैं जिनका करंट स्टेटस ही वेरीफाई नहीं हुआ है या फिर जिनका स्टेटस ही वेरीफाई नहीं हुआ है किसी त्रुटिवश, चाहे उनका जो बैंक में आधार कार्ड लिंक नहीं था या फिर उनके नेम में कोई त्रुटि है या हाई स्कूल के रोल नंबर मैच नहीं हो रहा है। तो यानी जो 10% स्टूडेंट हैं, यानी जिनका भैया स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ है, वो तो उम्मीद छोड़ दीजिए कि अब आपकी जो स्कॉलरशिप है वो ना के बराबर आने का चांस है। और जिनका आ गया है बहुत अच्छी बात है। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं भैया कम से कम जो 30% बच्चे हैं कि सर हमारी स्कॉलरशिप कब तक आएगी। आपके करंट स्टेटस में अगर इस प्रकार का शो हो रहा है कि वेरीफाइड हो गया है डीडब्ल्यू ऑफिस से, वेलफेयर ऑफिस से, डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिस से, यदि आपका करंट स्टेटस में दिखा रहा है कि भैया शो कर रहा है कि हाँ बिल्कुल सब कुछ सही है, वेरीफाई है, तो आपको करना क्या, और अभी तक स्कॉलरशिप आई नहीं है, एक काम करिएगा बाबू, बहुत ध्यान से मेरी बात को सुन लीजिएगा। जो आपका फॉर्म है उसका प्रिंट आउट निकालिए और डीडब्ल्यू ऑफिस चाहे आप चले जाइए, पापा को ले लीजिए, भाई को ले लीजिए, या फिर स्वयं भी जा सकते हैं, तो डिस्ट्रिक्ट पे जाके अपने फॉर्म को एक बार दिखा दीजिएगा, साथ में एक आधार कार्ड का भी प्रिंट आउट लगा लीजिएगा, वहां पे एक प्रिंट लगा लीजिएगा। और जो भी चीजें होंगी, स्कॉलरशिप किस कारण नहीं आ रही है, वेरीफाई होने के बाद भी साफ साफ वो आपके फॉर्म को देख के वेरीफाई करके चेक करके बता देंगे, एक डेट आपको दे देंगे। ओके सर, आप किस बेस पे कह रहे हो बाबू? अधिकतर बच्चों बीएड बीएड BTC वाले बच्चों के साथ जुड़ने के जुड़ने के आधार पर हम इस चीज को बता रहे हैं। कई बच्चों को हम बताए, वो गए भी और उनकी स्कॉलरशिप आई भी। और बिल्कुल उम्मीद है कि डीडब्ल्यू ऑफिस में आपकी बातें सुनी जाए। हाँ, हो सकता है आधे घंटे एक घंटे का समय लगे, तो आप चले जाइएगा। देखिए बाबू, यही एक ऑप्शन है, बाकी आप, आप अपने बिल्कुल स्वतंत्र हैं, चाहे दिन भर सर्च करते रहें, यहां वहां देखते रहें कि आएगी कि नहीं आएगी, ये आपके ऊपर है।
लगातार आप पूछ रहे थे, इसलिए इस प्रकार के अपडेट हम आपको दे दिए बड़ी ईमानदारी के साथ। और अब की बार भारी मात्रा में भैया स्कॉलरशिप यहाँ वितरण हुआ है, लगभग 60% बच्चों की स्कॉलरशिप मिली है और 30% बच्चे वे हैं जिनका फॉर्म तो वेरीफाई हो गया लेकिन अभी तक स्कॉलरशिप नहीं आई है। तो आपको कहां जाना है हम आपको बता दें, डीडब्ल्यू ऑफिस जाना है, डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिस जाना है और वहां जाके अपने फॉर्म को और साथ में एक आधार कार्ड का ले लीजिएगा प्रिंट आउट, दोनों को सबमिट करिएगा, उनको दिखाइएगा तो साफ साफ वो बता देंगे कि क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि कॉलेज वाले तो सुनने वाले नहीं है, ये सारी चीजें कॉलेज वाले करते हैं लेकिन वो तो जाएंगे नहीं, तो आप ही को बाबू जाना पड़ेगा। ठीक है, इतना आप लोग काम कर लीजिए। उम्मीद करते हैं पूरी बात को समझे होंगे। एक बार आप लोग डीडब्ल्यू ऑफिस जरूर जाइए, scholarship committee, district scholarship committee में जाके वहां एक सेक्शन होता है, एक विभाग होता है, उसमें जाके अपनी बात को रखिएगा। ठीक है, उम्मीद करते पूरी बात को समझोगे। जिनकी स्कॉलरशिप आ गई है बहुत अच्छी बात है। और हाँ, यदि अभी मान लीजिए आप सेकेंड सेमेस्टर में हैं और स्कॉलरशिप नहीं आई है, आपका करंट स्टेटस एक तरीके से वेरीफाइड नहीं हुआ है, तो अगली बार आपको कैसे फॉर्म भरना है, जल्दबाजी मत करिएगा, उस पर भी हम आपको अपडेट देंगे, उसी हिसाब से भरिएगा ताकि आपके फाइनल ईयर में कम से कम स्कॉलरशिप मिले। रिन्यूअल करना है कि फ्रेश भरना है, इस पे हम अपडेट देंगे। ये ये चीजें बदलती रहती है समय अनुसार। ठीक है, उम्मीद करते हैं पूरी बात को आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं हम लोग अपने क्लास में शाम को 9 बजे डीएलएड यानी BTC की क्लास हम प्रारंभ कर रहे हैं और शाम को 4 बजे जो है बाबू वो बीएड की क्लास तो चली रही है और दोपहर 12 बजे जब फ्री रहते हैं तो सीटेट की क्लास भी कंडक्ट करवाते हैं। ठीक है, तो अच्छे से The Perfect Study के साथ जुड़ जाइए, बिल्कुल सारी चीजें निःशुल्क प्रोवाइड करा रहे हैं, आपको परेशान नहीं होना, जो हो सकता है बेहतर आपको प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली क्लास में, अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्ते, जय हिंद।